गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ड्राइंग का हमारा टॉपिक शुरू है pencil shading. इसके पहले जो वीडियो वीडियो में हमने देखा कि pencil shading के कौन-कौन से प्रकार होते हैं और pencil shading के टोन्स। अब हम देखते हैं pencil shading किस तरह करना है। यहाँ पे पहले ब्लॉक में मैं pencil shading कर रहा हूँ। जो पहला टोन है लाइट टोन, वो हमें सबसे पहले करना है। इसके लिए हमें पेंसिल का प्रेशर है वो बहुत ही कम रखना है, मतलब पेंसिल बहुत ही कम प्रेस करनी है और शेडिंग करना है। शेडिंग करते टाइम बॉक्स के बाहर pencil shading होगा नहीं, इसका ध्यान रखना है और pencil shading करते जाना है। बहुत ही लाइट शेडिंग करना है क्योंकि वो पहला टोन है वो बहुत ही लाइट है, इसलिए हमें पेंसिल बिल्कुल ज़्यादा प्रेस नहीं करनी है और एक जैसे पेंसिल घुमानी है और कंप्लीट करते करते ही आना है। बीच में वाइट स्पेस बिल्कुल नहीं छोड़नी है। अब हम देखेंगे कि सेकेंड टोन जो है मिडल टोन, जो ऊपर हमने पेंसिल प्रेस की थी उससे थोड़ी सी ज़्यादा प्रेस करनी है और pencil shading करना है। इस तरह एक जैसे एक जैसे करते आना है और कंप्लीट कंप्लीट करते आना है। ये हमारा मिडल टोन कंप्लीट हुआ। अब हम थर्ड मतलब डार्क टोन के यहाँ पे आएंगे। जो मिडल टोन में हमने प्रेस किया था उससे भी थोड़ा ज़्यादा प्रेस करना है ताकि उससे मतलब मिडल टोन से ये थोड़ा सा डार्क दिखना चाहिए, इसलिए हमें थोड़ा और प्रेस करना है।
पेंसिल शार्प होनी चाहिए ताकि शेडिंग हमें अच्छे से करने के लिए आ जा सक, आ सकता है। इस तरह से हमारे ये तीनों ब्लॉक्स कंप्लीट हुए हैं। इसकी साइज़ अलग है, लेकिन जो आपको बताई है साइज़, उसी साइज़ में आपको कंप्लीट करना है। आपको दिखाने के लिए मैंने ये बॉक्सेस बनाए हैं। इस तरह से आपको ये तीन बॉक्सेस जो मेजरमेंट मैंने बताया था, उसी तरह से ये ये बॉक्सेस ड्रॉ करने हैं और उसमें pencil shading जैसे बताया है उस तरह कंप्लीट करना है और इसकी फ़ोटो निकाल के मुझे भेज देनी है ताकि मैं वो चेक कर सकूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे।